जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ वैसे बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे सीसी वर्सेस जीजी के बीच में, यानी कि ड्रीम इलेवन इसलिए टी टेन का जो मैच आपको देखने को मिलेगा सीसी और जीजी की टीम्स के बीच, इसको कवर करेंगे। वीडियो कंप्लीट देखना क्योंकि ये टी टेन मैच रहेगा, यहाँ पे आपको थोड़ा सा अलग अप्रोच के साथ में टीम बनानी पड़ेगी। प्लस आपको ये पता होना चाहिए कि भाई कौन कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्या आपको दोनों टीम्स का बैटिंग ऑर्डर देखने को मिलेगा और कौन सा प्लेयर ऐसा रहेगा जो कि आपको बैटिंग के साथ में यहाँ पे बॉलिंग भी प्रॉपर करा के देगा, ठीक है। क्योंकि ऐसे ही प्लेयर आपको अपनी टीम में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी में पिक करके चलने पड़ेंगे। तो आपको मैं विद डिटेल विद स्टेट सारी चीज़ें कवर करूंगा, तो कंप्लीट वीडियो देखना, बिल्कुल भी आपको कहीं पे भी स्किप नहीं करना है। सबसे पहले इस मैच के बारे में आपको एक इंपॉर्टेंट दे दूं, ये जो मैच खेला जाएगा दोस्तों, ये आप लोग एक तरीके से ये बोल सकते हो कि भाई सेमीफाइनल मैच कह सकते हो, मतलब नंबर तीन और नंबर चार की पोजीशन के लिए ये मैच खेला जाएगा, ठीक है, दोनों टीम्स के बीच में, क्योंकि ऑलरेडी दो जो टीम्स है वो फाइनल के अंदर जा चुकी है, तो ये जो मैच रहेगा नंबर थ्री और नंबर फोर की पोजीशन के लिए खेला जाएगा, तो ये आपको ध्यान में रखना है। बाकी आप लोग ये कह सकते हो कि एक प्रकार का आपको सेमीफाइनल मैच देखने को मिल जाएगा। तो जो भी प्लेयर इंपॉर्टेंट है, जिसको भी टीम में पिक करना है, जिसको भी बाहर करना है, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी सब कुछ आपको कवर करके दिया जाएगा, तो कंप्लीट वीडियो देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। सबसे पहले छोटी सी अपडेट आपको दे दूं दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि देखो मैं आपके लिए ना सभी मैचेस की वीडियोज़ कवर कर रहा हूँ, आपको आईपीएल की वीडियोज़ भी मिलेगी, उसके अलावा आपको अगर अदर कोई टी ट्वेंटी या फिर डोमेस्टिक मैचेज होते हैं या फिर भैया कोई ओडीआई मैच होगा तो उसकी भी आपको वीडियोज़ मिलेगी। मतलब जो भी मैच इंपॉर्टेंट रहेगा सबकी आपको वीडियोज़ जो रहेंगी वो इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो सब्सक्राइब करके दोस्तों नोटिफिकेशन बेल आप लोग जरूर ऑन कर लेना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप लोग हमारे टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े तो Telegram Channel का लिंक भी आपको नीचे वीडियो के comment सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे मिलेगा, ज्वाइन कर लेना। टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगी या फिर फाइनल टीम अगर कोई चेंज करेंगे ना, आपको टेलीग्राम पे जरूर अपडेट मिलेगी। और टी टेन मैच है, टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फाइनल टीम या फिर चेंजेस होने के बाद में जो टीम रहेगी वो आपको फाइनली टेलीग्राम पे टॉस के बाद मिल जाएगी। तो ज्वाइन कर लेना, comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ से बात करते हैं दोस्तों मैच के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे क्लो चैलेंजर्स की टीम की, यानी कि सीसी की टीम की बात करेंगे। अब एक चीज़ बता दूं, यहाँ पे ना टी टेन मैच और पिच रिपोर्ट यानी कि पिच का जो रोल रहेगा वो उतना ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलने वाला, ये ध्यान में रखना। अगर पिच रिपोर्ट की या फिर वेन्यू के स्टेट्स की यहाँ पे जरूरत होती तो मैं आपको खुद से प्रोवाइड करवा देता, बट आपको उस चीज़ की ज़्यादा जरूरत नहीं है। यहाँ पे डायरेक्ट हम लोग सीसी की प्लेइंग इलेवन देखेंगे और प्लेयर के स्टेट्स किस प्रकार के वो आपको बता दूँ, ताकि आपको ये पता लग जाए कौन कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा। सीसी की टीम की बात करेंगे, डैरन नेट जो कि ओपनिंग कर सकते हैं। अब ये लास्ट मैच के अकॉर्डिंग इनका बैटिंग ऑर्डर मैंने लिखा है, बाकी टी टेन मैच चेंज भी हो सकता है। तो यहाँ से नेट ओपनिंग करेंगे, नौ मैच में एक सौ इकसठ रन से तेईस के एवरेज के साथ में प्लस छह विकेट भी निकाल चुके। अब टी टेन मैच में हमेशा ध्यान रखना, ऐसे प्लेयर तो आपको जरूर पिक करने जो आपको बैटिंग के साथ में एक प्रॉपर बॉलिंग भी डाल के देंगे। उसके बाद में लिंडन मैसन रहेंगे, पांच मैच में इक्यानवे रन से साढ़े बाईस का एवरेज है। उसके बाद हैजार्ड जो कि टीम के विकेट कीपिंग करेंगे, नौ मैच में एट्टी नाइन रन से साढ़े नौ के आसपास इनका एवरेज है, उतनी कुछ खास फॉर्म है नहीं। नीचे आओगे यहाँ पे जैक्सन आपको देखने को मिल जाएंगे, नौ मैच में एट्टी सेवन रन से साढ़े दस के एवरेज के साथ में प्लस दस विकेट निकाल चुके। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि नौ मैच में एट्टी सेवन रन भी है प्लस विकेट भी इनके नाम है, मतलब बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपके लिए प्लेयर इंपॉर्टेंट जरूर बनेगा। तो आप लोग चाहो अपनी टीम में as a captain vice captain भी जैक्सन को जरूर ट्राई कर सकते हो। उसके बाद में सकीम चार्ल्स रहेंगे, सात मैच में बावन रन से साढ़े सत्रह का एवरेज है। उसके बाद प्रेस्टन मैक्सवेन रहेंगे जो कि टीम की कैप्टनसी करेंगे। नौ मैच में 65 रन से साढ़े इक्कीस के एवरेज के साथ में नौ विकेट भी ये निकाल चुके। दो इंपॉर्टेंट प्लेयर आपको मिलेंगे, सबसे पहले यहाँ पे जैक्सन रहेंगे और यहाँ पे स्वेन रहने वाले, ठीक है। यानी कि ये दो प्लेयर के साथ में आप लोग यहाँ पे नेट के साथ में जा सकते हो। तीन ऐसे प्लेयर जो कि आपको प्रॉपर बैटिंग के साथ में गेंदबाजी भी डाल के देने वाले हैं, तो ये तीन प्लेयर आपकी टीम में सीसी की टीम की साइड से जरूर होने चाहिए। उसके बाद में देखो दोस्तों यहाँ से आपको मिलेंगे भाई जियोर्जे, आठ मैच में दस रन से दो विकेट इनके नाम है। चार्ल्स ने सात मैच में सात रन करे। उसके बाद डुबेस्टिटे रहेंगे आठ मैच में नौ विकेट, इंपॉर्टेंट प्लेयर स्टार लगा लेना। डी मैथ्यूज आठ मैच में आठ रन और नियोल ने यहाँ पे नौ मैच में केवल तीन विकेट लिए। अब देखो चार प्लेयर आपको बिल्कुल इंपॉर्टेंट मिलेंगे इस टीम की साइड से। सबसे पहले तो डैरन नेड रहेंगे, उसके बाद में आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे यहाँ पे भैया जैक्सन, उसके बाद रहेंगे मैक्सवेन। तीन प्लेयर आपको यहाँ से मिलेंगे। नीचे आओगे यहाँ से मैं बात करूंगा, आपको यहाँ पे सुबह डुबेस्टिटे मिल जाएंगे जो कि नंबर चार का प्लेयर रहेगा। ये चार प्लेयर तो स्टार लगा लो, आपको सीसी की टीम की साइड से बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करने। पहले चलेंगे, उसके बाद में हम लोग जीजी की टीम देखेंगे और उसके बाद में जो भी प्लेयर बचेंगे ना फिर उनके बारे में आपको बताऊंगा कि अदर ऑप्शंस में आप लोग कौन से प्लेयर्स को लेके चलोगे। ये सीसी की साइड से मैंने आपको चार प्लेयर बता दिए जो कि आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट इस मैच में बनने वाले हैं। नीचे आओगे दोस्तों, यहाँ से आपको बता दूं, छोटी सी अपडेट दे दूं, अगर आपने Vision11 को डाउनलोड नहीं किया तो भाई डाउनलोड जो लिंक रहेगा वो आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। पहली बार साइन अप करने पे आपको पाँच सौ रुपीज़ का कैश बोनस भी मिल जाएगा। मेरा Refer Code है उसके साथ में अगर आप लोग साइन अप करते हो। इस जो ऐप रहेगी इसकी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता दूं, सबसे कम जो है आपको यहाँ पे एंट्री फीस देखने को मिलेगी। किसी भी अदर प्लेटफॉर्म के साथ में आप लोग कंपेयर करके देख लेना, जो सबसे कम एंट्री फीस आपको मिलेगी ना सिर्फ और सिर्फ मिलेगी भाई Vision11 पे। सबसे बेहतरीन ऐप है क्योंकि आप लोगों का पैसा काफ़ी हद तक यहाँ पे बचेगा, क्योंकि वहाँ खेलो ना भाई जहाँ आपके पैसे कम यूज हो, ठीक है, मिलना आपको उतना ही है लेकिन कम से कम आपकी जेब से जाएगा तो कम, तो वो चीज़ का बेनिफिट भी आपको Vision11 पे मिल जाएगा क्योंकि यहाँ पे सबसे आप कम आपको एंट्री फीस देखने को मिल जाएगी। किसी भी ऐप के साथ में कंपेयर करके देख सकते हो। इनके अगर मैं मेन फीचर्स की बात करूँगा दोस्तों तो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे सेकंड इनिंग फैंटेसी आप लोग खेल सकते हो। इंस्टेंट आपको यहाँ पे विड्रॉल मिलता है, डेली पचास हज़ार के फ्री गिव अवेज आपको मिलेंगे। आईपीएल के हर मैच में पचास हज़ार का फ्री गिव अवे चलता है Vision11 पे, ठीक है। तो फ्री का गिव अवे कहीं पे भी हो आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, जरूर ज्वाइन किया करो क्योंकि आपका जाने वाला कुछ नहीं है, कुछ ना कुछ आपके पास में आ ही सकता है, ठीक है। उसके बाद में साइन अप करने पे पाँच सौ रुपीज़ का कैश बोनस है, लोवेस्ट एंट्री फीस जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। मल्टीपल कॉन्टेस्ट आप लोग ज्वाइन कर पाओगे एक सिंगल क्लिक में दो सौ या फिर जितने मर्जी आपको कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने वो आप लोग ईजिली कर पाओगे। रिवर्स फैंटेसी, बैटिंग फैंटेसी और बॉलिंग फैंटेसी, तीन ऐसी जो चीज़ें रहेंगी वो आपको मिलेंगे सिर्फ Vision11 पे, क्योंकि ये वाले जो फीचर है आपको अदर किसी भी ऐप पे देखने को नहीं मिलने वाले, ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये फीचर है। बैटिंग फैंटेसी में सिर्फ पांच बल्लेबाजों के साथ में आप लोग खेल सकते हो, बॉलिंग फैंटेसी में आप लोग सिर्फ यहाँ पे पांच गेंदबाज पिक करके खेल पाओगे, तो सबसे मस्त मुझे ये फीचर लगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे क्विक कस्टमर सपोर्ट और एक करोड़, करोड़ के जो है लीडर बोर्ड गिव अवेज भी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो काफ़ी बढ़िया ऐप है दोस्तों, आप लोग ट्राई कर सकते हो। डाउनलोड लिंक जो रहेगा वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। मेरे Refer Code के साथ में अगर आप लोग साइन अप करोगे तो आपको पाँच सौ रुपीज़ का कैश बोनस भी मिल जाएगा। आगे बढ़ते दोस्तों, यहाँ से बात करते हैं हम लोग जीजी की टीम की, ठीक है। अब ध्यान से देखना इनकी साइड से कौन कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट बनेंगे। सबसे पहले जर्मिया रहने वाले हैं जो कि टीम की कैप्टनसी करेंगे। नौ मैच में एक सौ अड़सठ रन से इक्कीस के एवरेज के साथ में चार विकेट भी इनके नाम है।
एल लॉरेंस रहेंगे नौ मैच दो सौ चौहत्तर, साढ़े उनतालीस का एवरेज, काफ़ी अच्छी फॉर्म है। और टी ट्वेंटी सॉरी जो टी टेन मैच है उसके हिसाब से देखोगे तो उनतालीस या फिर चालीस का एवरेज टी टेन मैच में काफ़ी ज़्यादा होता है। नॉर्मली तीस का एवरेज भी अगर टी ट्वेंटी मैच में भी होता है ना वो भी काफ़ी अच्छा माना जाता है, लेकिन इनका तो एवरेज आपको टी टेन में ही लगभग चालीस के आसपास देखने को मिल जाएगा। उसके बाद इगुने रहेंगे नौ मैच में एट्टी फोर, चौदह रन, चौदह के एवरेज के साथ में एक विकेट इनके नाम है। उसके बाद रहेंगे अकीम देवर, नौ मैच में 83 रन से साढ़े तेरह का एवरेज है। जियोर्ज गियोने की बात करें आठ मैच में पचास रन पच्चीस का एवरेज है। बैक्स ने आठ मैच में चार विकेट निकाले। बल्लेबाजी से इंपॉर्टेंट नहीं बनेंगे लेकिन गेंदबाजी से जरूर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। उसके बाद में ब्लासी रहेंगे, चार मैच में दो विकेट इनके नाम है। नीचे आओगे यहाँ पे डेविस चार्ल्स रहेंगे, नौ मैच में अस्सी बीस रन से आठ विकेट इनके नाम है। गेंदबाजी में इंपॉर्टेंट स्टार लगा लेना। उसके बाद डेनरॉय चार्ल्स रहेंगे, सात मैच में दो विकेट। उसके बाद रहेंगे दोस्तों यहाँ पे निकोलस, नौ मैच में पाँच विकेट इनके नाम है और विलियम्स के नाम आठ मैच में आपको छः विकेट देखने को मिल जाएंगे। इंपॉर्टेंट प्लेयर सुन लो एक बार ध्यान से। सबसे पहले जर्मिया टीम में पिक करोगे जो कि आपको बल्लेबाजी के साथ में गेंदबाजी भी डाल के देंगे। लॉरेंस को ट्राई कर सकते हो क्योंकि बैटिंग में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है। ऑलरेडी यहाँ पे चालीस के एवरेज के साथ में दो सौ चौहत्तर रन कर रखे, मतलब दोनों ओपनर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। अगर मैं जीजी की टीम की बात करूँगा उसके बाद में नीचे आओगे यहाँ से जो मिडल के तीन प्लेयर है उनकी फॉर्म उतनी बढ़िया है नहीं, लेकिन ये टी टेन मैच है, किस मैच में कौन सा प्लेयर रन मार दे या फिर कौन कितने विकेट निकाल देगा बॉस कुछ नहीं कह सकते। फिर भी अगर आप लोगों को मिडल में से कोई प्लेयर अगर पिक करना है ना तो आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हो। उसके बाद में बैगस जो कि आपको तीसरी पिक मिलेंगे इस टीम की। नीचे आओगे यहाँ पे चार्ल्स को पांचवी ऑप्शन में रखोगे, निकल्स को छठी और यहाँ पे विलियम्स को सातवीं। सात प्लेयर आपको यहाँ से मिले, चार प्लेयर मैं आपको जो कि ऑलरेडी बता चुका हूँ भाई सीसी की टीम के साइड से, मतलब ग्यारह प्लेयर तो मैंने आपको यहीं पे बता दिए जो कि आपके लिए इस मैच में मोस्ट इंपॉर्टेंट बनने वाले। तो डायरेक्ट आपकी यहाँ पे ग्यारह प्लेयर की टीम क्रिएट हो जाएगी। बाकी जो प्लेयर बचते हैं उनमें से अगर आप लोग अपने हिसाब से किसी को भी ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। पूरे स्टेट्स मैंने आपके सामने रख दिए दोनों टीम्स के प्लेयर्स के। वेन्यू स्टेट्स या फिर पिच रिपोर्ट यहाँ पे ज़्यादा मायने नहीं रखने वाली, वो मैं आपको पहले क्लियर कर दूँ। अभी चलते हैं दोस्तों डेमो टीम पे, एक बार आपको डेमो टीम दिखा दूँ इस मैच में अपनी किस प्रकार बनेगी। लेकिन जो फाइनल टीम रहेगी आफ्टर टॉस चेंजेस होने के बाद वो आपको Telegram Channel पर मिल जाएगी। comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में लिंक है Telegram Channel का, जरूर आप लोग ज्वाइन कर लेना। तो यहाँ से अभी आप लोग देख पाओगे मेरे जो 11 प्लेयर की टीम है वो आपके सामने, लेकिन यहाँ पे यार मुझे ना अभी भी एक प्लेयर और चाहिए जो कि आपको मिलेगा यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन के अंदर। उसका नाम क्या रहेगा वो एक बार मैं आपको दिखा दूँ क्योंकि काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस उसने करके दिखाई है। यहाँ आओगे ना ऑलराउंडर सेक्शन में आपको एक प्लेयर मिलेगा डेविस चार्ल्स, ठीक है। इस बंदे ने विकेट्स भी बढ़िया निकाले तो भाई इंपॉर्टेंट रहेगा। बट यहीं पर एक ही प्रॉब्लम है, अगर मुझे डेविस चार्ल्स को टीम में पिक करना है तो मुझे बॉलिंग सेक्शन से ही एक प्लेयर ड्रॉप करना पड़ेगा या फिर मैं ऑलराउंडर सेक्शन का कोई एक प्लेयर ड्रॉप करूँ तब मैं यहाँ पे डेविस चार्ल्स को ले पाऊंगा, ठीक है। तो वो थोड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि यहाँ पे देखो आप लोग ना मिनिमम तीन प्लेयर आपको बैटिंग सेक्शन से पिक करने पड़ेंगे। अदर ऐप्स के ऊपर आप लोग खेलोगे, नए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग टीम बनाओगे तो आप लोग यहाँ पे इजीली मैक्सिमम प्लेयर ले पाओगे यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन से, फिर आपको कोई ज़्यादा इशू नहीं आएगा। लेकिन ओल्ड फॉर्मेट के अकॉर्डिंग अगर आप लोग टीम बनाओगे ना तो यार आपको कोई ना कोई प्लेयर ड्रॉप करना पड़ेगा। गेंदबाजी सेक्शन से आप लोग किसको ड्रॉप कर सकते हो वो आप लोग सोच लेना, क्योंकि मेरे हिसाब से तो ये चारों गेंदबाज इंपॉर्टेंट है क्योंकि परफॉर्मेंस या फिर विकेट जो निकाले इन्होंने भी काफ़ी अच्छे निकाले हैं, ठीक है। तो यहाँ से मेरे हिसाब से जर्मिया को आप लोग ड्रॉप करके अगर डी चार्ल्स को ले सकते हो ना तो वहाँ पर ट्राई जरूर कर सकते हो, क्योंकि बैटिंग सेक्शन से तो ड्रॉप करने का मतलब ही नहीं बनता, क्योंकि मिनिमम तो तीन आपको प्लेयर बाई चाहिए, ठीक है। एक आपको विकेट कीपर चाहिए, उसमें भी कोई दिक्कत है नहीं। तो आपको जो प्लेयर ड्रॉप करना पड़ेगा या तो ऑलराउंडर सेक्शन का ही एक प्लेयर ड्रॉप करो और आप लोग डी चार्ल्स को टीम में पिक करो, या फिर भाई बॉलिंग सेक्शन का एक प्लेयर ड्रॉप करके आप लोग डी चार्ल्स को टीम में पिक करो। ये चेंज आप लोग अपने हिसाब से देखोगे। मैं फाइनली आपको बता दूंगा यहाँ पे मैं जो चेंज कर सकता हूँ, मैं हो सकता है जर्मिया की जगह पे शायद यहाँ पे डी चार्ल्स को टीम में पिक कर लूँ, ये एक चेंज कर सकता हूँ, लेकिन वो डिपेंड करता है टॉस के ऊपर, ठीक है। तो टॉस के बाद में अगर मैं चेंज करूँगा तो आपको Telegram Channel पर अपडेट जरूर करूँगा। बात आएगी दोस्तों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की। सबसे पहला सजेशन रहेगा जो कि आपको यहाँ पे दिखेंगे ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर, ये मेरे हिसाब से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। या फिर आप लोग यहाँ पे नीचे आओगे ना गेंदबाजी सेक्शन में, तो आप लोग यहाँ पे किसको ट्राई कर सकते हो, पी मैक्सवेन आपके लिए अच्छी ऑप्शन हो सकते हैं, ठीक है। निकल्स को ट्राई कर सकते हो क्योंकि इन्होंने भी गेंदबाजी में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस करके भाई लगातार विकेट्स निकाले, ठीक है। तो अगर आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पिक करनी है, फाइनली ये छह प्लेयर मैं आपको सजेस्ट करूंगा, इनमें से आप लोग अपना कैप्टन वाइस कैप्टन पिक करो। अब मैं फाइनली जिसको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी करूंगा अपनी टीम में, वो मैं आपको टॉस के बाद Telegram Channel पर जब फाइनल टीम अपडेट करूंगा तो आपको पता लग जाएगा। तो आप लोग हमारे Telegram Channel के साथ में जरूर से ज्वाइन कर लेना। comment सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अभी के लिए ये मेरी ग्यारह प्लेयर की टीम रहेगी। एक जो चेंज आपको बता चुका हूँ डी चार्ल्स का, वो आप लोग अपने हिसाब से देख लेना। मैं अगर चेंज करूंगा आपको टेलीग्राम पर अपडेट जरूर करूंगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना। किसी भी मैच की वीडियो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।